फिरोजाबाद के टुंडला में घटना देर रात थाना टुंडला क्षेत्र के एफएच चौकी के पास की है, जहां बीती देर रात दो किन्नर एतमादपुर से बारात में होकर ऑटो से टुंडला क्षेत्र के बन्ना स्थित काशीराम कॉलोनी में अपने घर जा रहे थे। तभी किरण और मुन्ना ने अपने चार पांच साथियों के साथ मिलकर किन्नरों पर चाकू और डंडों से हमला बोल दिया, जिसमें नीलू नामक किन्नर गंभीर रूप से घायल हो गई, वहीं दूसरे किन्नर को भी चोटें आई है।
घटना को अंजाम देने के बाद सभी आरोपी मौके से फरार हो गए। बाद में दोनों किन्नर लहूलुहान हालत में थाना टुंडला पहुंची, जहां पुलिस ने दोनों घायलों का डॉक्टर परीक्षण कराया है। वहीं किन्नरों ने घटना की लिखित शिकायत थाना टुंडला में दी है। पुलिस ने तहरीर के मिलने के बाद आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है।
पूरा मामला ये है कि मैं बारात देख के आ रही थी तो रास्ते में हमें टेम्पू में चार पांच लड़कों ने मुन्ना और किरण के साथ मिले हुए थे वो लड़का डंडे चक्कू से वारदात हम लोगों के ऊपर करी, जान से मारने की कोशिश करी।
फिरोजाबाद से रिपोर्टर रिहान अली की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.